Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं NEERU KAMBOJ. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूं ये बहुत सुंदर सा cut crease eye makeup look और मैं आपको ये सारा मेकअप बताऊंगी कैसे करना है। फेस मेकअप, आई मेकअप सब कुछ इसमें है और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए। इसमें hairstyle भी मैंने बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं, मैंने ये कैसे क्रिएट किया है। तो सबसे पहले स्टेप है अपने फेस को सीरम करना और मैं ये सीरम अप्लाई कर रही हूँ जो कि विटामिन सी सीरम है। आपके फाउंडेशन को एक स्मूथ सपल बढ़िया सा ये बेस देगा। देन उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ अपने इस हिमालय ऑलिव मॉइस्चराइज़र के साथ। मॉइस्चराइज़र बहुत ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़रूरी है अकॉर्डिंग टू योर स्किन। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो क्रीम मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए, अगर ऑयली है तो आपको यूज़ करना है जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र। देन इसके बाद मैं अपने फेस को प्राइम कर रही हूँ। ये मेबेलिन का मास्टर प्राइमर है जो, जो येलो शेड में आता है और ये मेरे फेस को ब्राइटन देगा, मेरे मेकअप को एक लगा लो कि चार चांद लगा देगा। इसके बाद मैं ये इन कलर का जेल लाइनर यूज़ कर रही हूँ जो कि मैं अपनी आईब्रोज को फिल इन करने के लिए यूज़ करूँगी। और इस छोटू से ब्रश की हेल्प जो कि एंगुलर ब्रश है, इसी के अंदर मुझे पैकिंग में ब्रश मिला था और इसकी हेल्प से मैं ये आउटलाइन ड्रॉ कर रही हूँ। एंड देन अंदर की तरफ में मैं अपने प्रोडक्ट को फिल कर रही हूँ, जेल लाइनर को फिल कर रही हूँ। और ये ब्राउन जेल लाइनर है जो कि मेरी शेड से बिल्कुल मैच करता है। इसके बाद मैं अपनी शार्पन लुक दिखाने के लिए अपनी आईब्रोज़ को कंसील कर रही हूँ और एक्स्ट्रा प्रोडक्ट इससे हट जाएगा। और अपने डार्क सर्कल्स को हाइड करने के लिए मैं क्रायोलान का 303 ऑरेंज शेड यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हो dark circles on my eyelid. और ये बहुत ज़रूरी है अगर आपको डार्क सर्कल्स हैं, कहीं इवन अनइवन स्किन टोन है, कहीं डार्क पैचेस हैं, तो आप इसका यूज़ ज़रूर करें, ज़रूर ज़रूर करें। और अपने माउथ एरिया पे मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे वहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा ब्लैकनेस है। और इसके बाद मैं स्पॉन्ज की हेल्प से, जो कि डैम्प स्पॉन्ज है, इसकी हेल्प से मैं इसको ब्लेंड करूँगी। और बिल्कुल ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है, हल्का हल्का ब्लेंड करना है आपको। और इसके बाद में ये दो मेरे पास फाउंडेशन है जो कि फिटमी मेबेलिन मैट पोरलेस है, जो कि ऑयली स्किन के लिए है, वन टू एट शेड, जो कि वार्म न्यूड शेड है। और इसके बाद जो दूसरा फाउंडेशन था वो मैं D M G M cosmetics का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ जो कि बहुत फुल कवरेज मेरे मेकअप को देगा। और इससे पहले मैं सेटिंग स्प्रे के साथ अपना जो फेस है उसको स्प्रे कर रही हूँ और आपको दो मिनट वेट करना है, देन आप इसको ब्लेंड करोगे या फिर आप फाउंडेशन अप्लाई करने से पहले भी इसको स्प्रे कर सकते हैं। और अच्छे से मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है beauty ब्लेंडर की हेल्प से, जो कि डैम्प beauty ब्लेंडर है। और आपको डैम्प beauty ब्लेंडर ही यूज़ करना है, बिल्कुल सूखा नहीं यूज़ करना है, अदरवाइज़ आपका फाउंडेशन केकी हो जाएगा और अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा। सो मेक श्योर आपका स्पॉन्ज जो है वो अच्छे से गीला करने के बाद आप उसे ड्राई कर ले टॉवल के साथ। इसके बाद मैं देरोल का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, जो कि मेरे डार्क सर्कल्स को भी हाइड करेगा और मेरे पॉइंट्स को हाईलाइट करेगा। मेरा फेस इससे फ्लैट नज़र नहीं आएगा, नेचुरल लुक मिलेगी मेरे फेस को। और उसी डैम्प beauty ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी और वहीं वहीं मैं ब्लेंड करूँगी जहाँ जहाँ मैंने अप्लाई किया है। उसके बाद मैं अपने सारे फेस पर इसे अप्लाई कर सकती हूँ, क्योंकि ज़्यादा प्रोडक्ट इसमें नहीं होगा। एंड then इसके बाद मैं अपने मेकअप सेट करने के लिए essence my skin perfect perfection ये लूज़ पाउडर है, इसको यूज़ कर रही हूँ, जो कि सारा दिन मेरे मेकअप को एक मैट फिनिश्ड लुक देगा और ऑयली स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। एंड देन इस पाउडर की हेल्प से, जो कि मेरी स्किन टोन से डार्क शेड है, और मैं इसको एज अ कॉन्टोरिंग यूज़ कर रही हूँ। आप कॉन्टोर पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और एज यू कैन सी कि एक नेचुरल लुक देने के लिए, अपने फेस को नेचुरल लुक देने के लिए मैं इस पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, शार्प एंड लुक देने के लिए एक, ताकि मेरा मेकअप आर्टिफिशियल ना लगे। और अपनी नोज़ को भी मैं शार्पन दिखाने के लिए, थोड़ा वार्मथ दिखाने के लिए मैं इसको यूज़ यहाँ पर कर, इससे मेरा फेस आर्टिफिशियल नहीं लगेगा। अच्छे से मुझे इसे ब्लेंड करना है, बिल्कुल आपको ऐसे ऊपर नहीं रखना है, आपको इसको। इसके बाद आती है ब्लशर की बारी और मैंने ये ऑरेंज शेड यहाँ पर ये ब्लशर यूज़ कर रही हूँ और अपने चीक्स पर मैं इसे अप्लाई करूँगी, नोज़ पर एंड चिन पर। देन सेम लूज़ पाउडर की हेल्प से मैं ये लूज़ पाउडर ऐसे यहाँ अप्लाई कर रही हूँ, कॉर्नर से लेकर लिप्स के and top of the ear, middle of the ear. इससे क्या होगा, मेरा मेकअप बिल्कुल प्रोफेशनल दिखेगा और एक शार्प लुक आएगा। और आप इसे ब्लशर अप्लाई करने से पहले भी यूज़ कर सकते हैं। देन इसके बाद मैं ये पर्पल शेड यहाँ पर ले रही हूँ और अपनी इनर कॉर्नर आउटर पे मैंने रख के आगे की तरफ ड्रैग कर रही हूँ इनर कॉर्नर की तरफ। मुझे याद आया कि मुझे मैंने टेप नहीं लगाई है क्योंकि आज कट क्रीज लुक है और बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा ट्यूटोरियल है। सो इसे मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी, आगे की तरफ मैं इसे ड्रैग करूँगी। जितना मैंने प्रोडक्ट लिया था जस्ट उसी की हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी।
और आप देख सकते हो कि अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। देन इसके बाद में ये वार्म ऑरेंज शेड मैंने लिया है एक वार्मथ देने के लिए, डीपन करने के लिए अपनी क्रीज़ को, क्योंकि हुडेड आइज़ के लिए बहुत ज़रूरी है। हुडेड आइज़ की जो क्रीज़ लाइनें हैं वो हमें ड्रॉ करनी पड़ती है और इस ब्लैक शेड की हेल्प से मैं, आप देख सकते हो मैंने किस तरह से ये एस आप बोल सकते हो की शेप में अप्लाई की है और इस ब्रश की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। आपको बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है और बिल्कुल भी हार्श लाइन नहीं, नहीं रहनी चाहिए। आपको एक क्रीज लाइन क्रिएट करनी है हुडेड आइज़ के लिए। और इसके बाद आप कोई भी थिक जो कंसीलर होता है उसकी हेल्प से अपनी क्रीज लाइन को डिफाइन करेंगे। जैसे मैंने जहाँ जहाँ पर मैंने ब्लैक शेड अप्लाई किया था उसी शेप में मैंने इसको डिफाइन किया है। और नेक्स्ट ट्यूटोरियल में मैं आपको पक्का बताऊंगी कि कैसे आप क्रीज लाइन ड्रॉ कर सकते हो। एंड इसके बाद आपको अप्लाई करना है ब्लैक शेड आउटर में, और ये ब्लैक शेड मैंने लिया है आउटर में, मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ और आपको इसे अच्छे से ब्लेंड करना है। Blending is must guys, blending बहुत ज़रूरी है। और जिस तरह से मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ आप ध्यान से देखिए मैंने कैसे इसे ब्लेंड किया। अपनी आँख को मैंने बंद कर रखा है और उसके बाद जब मैं अपनी आँख को खोलूँगी बिल्कुल अलग ही वो लुक आएगी। ऐसे लगेगा मैंने कोई कर्व, इसको स्पेशली कर्व मैंने इसमें बनाया है। और अब अपने इनर कॉर्नर्स में मैं वाइट शेड अप्लाई कर रही हूँ ताकि इसके बाद मैं जो भी कलर अप्लाई करूँ वो एकदम से पॉपअप हो। और बहुत अच्छे से बहुत सफाई के साथ मैंने इसको अप्लाई किया। और इसके बाद मैं ये glitter यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी glitter हो जो कि लिक्विड glitter हो, मैं इसको यूज़ कर रही हूँ अपनी आईलिड पर। अपने इनर कॉर्नर से शुरू करूँगी मैं। इनर कॉर्नर से शुरू करके जहाँ तक मैंने ये ब्लैक कलर लगाया जस्ट वहीं तक मैं इसको लगाऊंगी, इसके ऊपर इससे आगे मुझे नहीं जाना है। और ये एंगुलर मैंने ब्रश लिया है और अपनी क्रीज लाइन को मैं इससे अच्छे से डिफाइन करूँगी ताकि लगे कि मैंने एक प्रिसाइज एप्लीकेशन की हुई है बिल्कुल अच्छे से सफाई के साथ। और यस, और दोबारा से इनमें ताकि वो अलग ना दिखे कलर लगा हुआ, मैंने इन दोनों को मिक्स किया है थोड़ा-थोड़ा। और यस, आप देख सकते हो। और इसके बाद में इस ब्रश की हेल्प से, जो कि स्पॉन्ज ब्रश है, अपने ब्राउ बोन को मैं हाईलाइट कर रही हूँ और अपने इनर कॉर्नर्स को भी मैंने इसी के साथ हाईलाइट किया है।
और अगर आपको लगता है कि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट आपसे लग गया तो आप अपने फिंगर की हेल्प से उसे क्लीन कर सकते हो, जो भी एक्स्ट्रा होता है। और इस ब्रश की हेल्प से मैं इसको क्लीन कर रही हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि मुझे एक्स्ट्रा वहाँ पर लग गया है। इनर कॉर्नर्स को भी मैंने इसी के साथ हाईलाइट किया है। देन इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एसेंस का ट्वेंटी फोर आवर ये ब्लैक लाइनर है। बहुत अच्छा ये लाइनर है, इतनी ज़्यादा अच्छे से एप्लीकेशन हो जाती है इससे। मैं फ़र्स्ट टाइम मैंने अपनी लाइफ में स्केच लाइनर ख़रीदा है और बहुत अच्छे से लिक्विड लाइनर से ज़्यादा मुझे बेटर लगता है स्केच लाइनर। और ये एसेंस का है और मैं बिल्कुल सजेस्ट करूँगी आपको, ये बहुत अच्छा ये लाइनर है। और हुडेड आइज़ के ऊपर आपको बिल्कुल थिन लाइनर लगाना है, ज़्यादा थिक लाइनर आपको नहीं लगाना है। और इसके बाद मैंने उषाज़ की पैलेट है मेरे पास, मैं इसमें से ही शेड मैंने हाइलाइटर की ली है और मैं अप्लाई कर रही हूँ इसको। हाइलाइटर बहुत ज़रूरी है गाइस, आपका मेकअप अगर कंप्लीट होता है वो हाइलाइटर से होता है। अगर आप रात की पार्टी में जा रहे हो और दिन में भी आप हाइलाइटर ज़रूर यूज़ करना, बट दिन में थोड़ा यूज़ करना है। और उसके बाद मैं अपनी आईलैशेज़ को कर्ल यहाँ पे कर रही हूँ और उसके बाद मैंने अपनी लोअर लाइन को भी डिफ़ाइन किया है और थोड़ा सा मैं यहाँ पर अपने लाइनर को ड्रैग कर रही हूँ क्योंकि मुझे मेरी आइज़ को बड़ा दिखाना है। अगर आप, आपको अपनी आइज़ को बड़ा दिखाना है या आपके आइज़ के बीच का गैप कम है, सॉरी ज़्यादा है, तो आप ये ड्रॉ कर सकते हो। और ऐसे ही मैंने वाटर लाइन पे भी लास्ट तक इसको ड्रॉ किया है। देन जेल लाइनर की हेल्प से मैंने फिल इन कर लिया है अपनी आइज़ को। और ये hairstyle आप कर सकते हो। और अगर आप सेल्फ मेकअप कर रहे हो बिल्कुल आप कर सकते हो, किसी सैलून में जा रहे हो तब भी आप ये करवा सकते हो। और आप देख रहे हो मैंने अपनी पोनी के टू पार्ट्स किए थे और एक पार्ट मैंने लेकर ये यहाँ पर ब्रेड मैंने बना ली है। और इसके बाद मैं इसे ऐसे कॉर्नर से उठा के ऐसे स्प्रेड कर रही हूँ अपना बन बनाने के लिए, जो कि साइड मैसी बन है। और आप देख सकते हो। और मैंने इसे ऐसे, आप एक्सेसरीज़ यूज़ कर सकते हो साइड बन के लिए, जो भी आपके पास एक्सेसरीज़ हो। और प्लीज़ इग्नोर माई नेक, और ये क्योंकि आ, मुझे रियल की पार्टी में नहीं जाना है, बट अगर आपको रियल की पार्टी में जाना है तो आपको अच्छे से फाउंडेशन वहाँ पर लगाना है। और अभी मैं वेट एंड वाइल्ड की लिप ग्लोस यूज़ कर रही हूँ। इससे पहले मैंने पिंक की ये लिपस्टिक यूज़ की थी एंड देन इसके ऊपर मैं ये लिप ग्लोस अप्लाई कर रही हूँ जो कि स्टे रखेगा मेरे मेकअप, मेरी लिपस्टिक को। और यस, अब ये है फाइनल लुक।
और आप कोई छोटी सी बिंदी भी यहाँ पे, स्टोन बिंदी यहाँ पर लगा सकते हो, बहुत ब्यूटीफुल लगेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और अच्छी लगी होगी I know, <laughs> और यस अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, subscribe my channel guys. और thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.